Bhopal का हमीदिया हॉस्पिटल कोविड की दूसरी लहर के दौरान खूब चर्चा में रहा, क्योंकि यहाँ पर प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तुलना में लोगों को बेहतर इलाज मिला और ब्लैक फंगस के केसेस यहाँ के उपचारित मरीजों में ना के बराबर रहे। सरकारी हॉस्पिटल्स के लिए हमीदिया हॉस्पिटल एक मिसाल बनकर उभरा। हमीदिया हॉस्पिटल मध्य प्रदेश के सबसे प्रसिद्ध मेडिकल कॉलेज से जुड़ा हुआ है। gandhi medical college bhopal का उद्घाटन तेरह अगस्त उन्नीस सौ पचपन को लाल बहादुर शास्त्री ने किया था। कॉलेज में शुरुआत में पचास स्टूडेंट्स को एडमिशन दिया गया था और पहला बैच पॉलिटेक्निक कॉलेज के भवन में शुरू हुआ था। मजे की बात यह है कि लड़कों का हॉस्टल वर्तमान के लग्जरी होटल जहानुमा पैलेस में था। एक साल बाद एक स्वतंत्र भवन की नींव केंद्रीय गृह मंत्री श्री गोविंद बल्लभ पंत ने पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को रखी थी। मेडिकल कॉलेज बिल्डिंग बनने में सात साल लगे थे। यह कोई मामूली बिल्डिंग नहीं है, बल्कि वास्तुकला और शिल्प कौशल का यह खूबसूरत नमूना है। इसका उद्घाटन भारत के पहले प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू ने तेरह मार्च उन्नीस सौ तिरसठ को किया था। आज गांधी मेडिकल कॉलेज के एलुमनाई देश विदेश में भारत का नाम रोशन कर रहे हैं। आज भी GMC bhopal एक लैंडमार्क है, एक मिसाल है उत्कृष्टता की।